नमस्कार दोस्तों, आपका इस वीडियो में स्वागत है और मैं हूं कृतिका शर्मा। सो, आज हम जो वीडियो कर रहे हैं that is reorganisation of Himachal Pradesh, जो Himachal Pradesh की जर्नी रही है। ये इसका सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में हमने देखा था कि कैसे हम चीफ कमिश्नर प्रोविंस बने, Part -C state बने और उसके अलावा कैसे कैसे अलग अलग कमिटीज़ की रिकमेंडेशन रही एंड हमें रीऑर्गेनाइज किया गया। तो आज की वीडियो में भी हम आगे कुछ देखने वाले हैं, हम यूटी बने, कैसे स्टेटहुड की तरफ हम बढ़े हैं। उसके अलावा आप लोगों को अगर कोई टॉपिक क्लियर करना है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कौन सा टॉपिक आप कवर करना चाहते हैं, हम उसके ऊपर नेक्स्ट वीडियो करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram channel से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके अलावा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, हमारी बहुत सारे कोर्सेज वहाँ पर अवेलेबल मिलेंगे। नया एक कोर्स हमने आप लोगों के लिए डिज़ाइन किया है, स्पेशली बहुत ही कम प्राइस के ऊपर, जो एक पैकेज है बेसिकली। इसमें आपको टेस्ट मिल जाएंगे, आपको स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, बुक्स मिल जाएंगे एंड लेक्चर्स, जो वीडियो लेक्चर्स हैं वो भी आपको अवेलेबल मिलेंगे। So guys go and check this out because ये स्पेशली एच एस प्रिपेयर करने वाले लोगों के लिए बनाया जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, स्टार्ट करना चाहूँगी मैं, ये कुछ वर्ड्स हैं डॉक्टर वाई एस परमार के। जस्ट लाइक द वे जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ था तो ट्रिस्ट विद डेस्टिनी वहाँ पर आ, हमारे जवाहरलाल नेहरू ने दी थी स्पीच। जैसे उन्होंने कहा था, long years ago we made the tryst with destiny at the stroke of midnight hour when the world sleeps India will awake to life and freedom, like which is beautiful. उसी तरीके से कुछ डॉक्टर वाई एस परमार ने भी कहा था कि जो हिमाचलीज़ हैं हम खुश ही नहीं हैं, हम बहुत ही ज़्यादा प्राउड भी हैं इंडियन यूनियन का पार्ट बनने के लिए और हम उसमें अपनी स्ट्रेंथ को दिखाएंगे, बहुत अच्छे से हम कंट्रीब्यूट करेंगे उसमें। तो इसी तरीके से जो हमारा एक बहुत ही लंबे वक्त से चल रहा सपना था स्टेटहुड का, वो हमें मिला था and we were very happy. तो उसकी जर्नी को हम देखेंगे। तो first of all part C state बने थे हम 1951 में। अभी part A B C D states मैंने आपको बताए थे रिवीजन के लिए। अगेन पार्ट ए थे वो वाले जो ब्रिटिश प्रोविंस हुआ करते थे पहले, लेकिन अभी वहाँ पर गवर्नर था या फिर स्टेट लेजिस्लेचर था। इसमें कुछ नौ स्टेट्स आपके आते थे। फिर आते हैं आपके पार्ट बी स्टेट्स। ये पहले प्रिंसली स्टेट्स थे, लेकिन अभी इन्हें रूल करने के लिए वहाँ पर एक राज प्रमुख को वहाँ पर अपॉइंट किया गया था बेसिकली। फिर आते हैं आपके Part -C states. ये पहले प्रिंसली स्टेट्स भी थे, कुछ और एरियाज भी थे, उन्हें ऐड किया गया और उसका जो एडमिनिस्ट्रेटर है वो बना आपका चीफ कमिश्नर प्रोविंस। तो उसके चीफ कमिश्नर बना एंड बाद में उसमें लेफ्टिनेंट गवर्नर को उससे रिप्लेस कर दिया गया। फिर डी भी थे आपके पार्ट डी स्टेट, उसमें था बेसिकली वो एक यूटी के जैसे था, जो मेन गवर्नर था वहाँ पे, लेकिन प्रेसिडेंट अपॉइंट करता था। तो इस तरीके से। सो Part -C state की अगर हम बात करें एज ए हिमाचल स्टेटस तो ऑब्वियसली इम्प्रूव हुआ था। जैसे पहले कमिश्नर चीफ कमिश्नर प्रोविंस था, उससे हम अभी Part -C state बने थे। इसमें हमें इलेक्टेड एक असेंबली मिली थी और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स मिली थी। दो बोलने के लिए ही थी, क्योंकि जो मेन पावर थी वो तो आपके प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास ही रहती थी। उसके अलावा जो लेजिस्लेचर था वो फेडरल नहीं था, यानी कि जो इंटरनल अफेयर्स थे हमारे उसमें हम इंडिपेंडेंटली कोई भी डिसीजन नहीं ले सकते थे, हमारे पास कोई ऐसे रियल पावर नहीं था, राइट। वैसे अभी फिर जो रियल पावर था वो कहाँ था? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास। अगर अभी भी हम देखें ना तो आर्टिकल जैसे 239 है, वो क्या कहता है कि जो सेंटर गवर्नमेंट रूल करती है वो प्रेसिडेंट के थ्रू ही रूल करती है, एग्जीक्यूटिव हेड वही रहता है। सो उसी तरीके से यहाँ पर पार्ट सी स्टेट्स का भी था उस वक्त। तो 1951 में क्या होता है, इलेक्शन हो जाते हैं एंड इलेक्शंस में हमारे जो फर्स्ट लेफ्टिनेंट गवर्नर बनते हैं he was major general M S Himmat Singh. उसमें उस वक्त हमारे पास 36 स्टेट्स थी, क्योंकि एरिया कम था ना, नीचे वाले स्टेट्स तो अभी नहीं आए थे। आ, हमारे पास अभी बिलासपुर भी नहीं था, पंजाब वाला एरिया, बहुत सारे जो नीचे वाले हिल्स थे वो पंजाब के पास थे। तो टोटल 36 सीट्स थी, जिनमें से 24 जो हैं वो कांग्रेस को ही मिली थी। और उसके अलावा डॉक्टर वाई एस परमार हमारे फर्स्ट चीफ मिनिस्टर बने। तो लेकिन जो एक जो फॉर्मेट था वो टोटली डेमोक्रेटिक नहीं था, क्योंकि लेफ्टिनेंट गवर्नर भी था, तो मेन जो प्रिसाइड करता था मीटिंग्स को वो लेफ्टिनेंट गवर्नर करता था, ना कि CM. So which was like a tricky position, format democracy की तरह नहीं चल रहा था अभी प्रॉपर जो इसका ये था, राइट right? उसके अलावा हमारे पास ऑपोजिशन भी तैयार हुई थी, विशाल हिमाचल समिति। इनके जो आइडियोलॉजी थी वो थोड़ी डिफरेंट थी, विजन थोड़ा डिफरेंट था, पंजाब को भी साथ में मर्ज करने की बात करते थे। उसके अलावा इसमें कौन कौन थे, सत्यदेव बुशहरी थे, हीरा सिंह थे। सो इस तरीके से इन्होंने इसको लीड किया। फिर क्या हुआ, 1954 में मर्जर हो गया बिलासपुर के साथ। तो जो यहाँ पे यहाँ के राजा थे उनका नाम था राजा आनंद चंद। ये आपके राजा आनंद चंद हैं and he was a very strong ruler, educated भी थे। तो मतलब लाइक जैसे एट्रॉसिटीज़ वगैरह नहीं करते थे, जैसे और राजा थे ना वहाँ पे थोड़ा मिसरूल ही रहा है, मिस एडमिनिस्ट्रेशन ही रहा है। यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन सही था तो इन्होंने काफ़ी लंबे टाइम तक रूल भी किया।
लेकिन ये अगेंस्ट थे कि हमें हिमाचल के साथ नहीं जाना है। ये कहते हैं हम इंडिपेंडेंट स्टेट बन जाएंगे, पंजाब के साथ मर्ज हो जाएंगे, लेकिन पाकिस्तान के साथ भी हो जाएंगे, लेकिन हिमाचल के साथ नहीं आना चाहते थे। अभी इनके अपने रीजंस थे, उस वक्त इन्हें लगता था कि इट इज़ नॉट कंपैटिबल है इस तरीके के। So this is very controversial. मैंने लास्ट टाइम वीडियो किया था तो पीपल वर लाइक कि मैम आप आ, ऐसे ऐतिहासिक तथ्यों के साथ छेड़छाड़ ना कीजिए क्योंकि पाकिस्तान जाने के लिए उन्होंने नहीं कहा। सो माई मटीरियल और the study material is coming from Balokhra या हिमाचल 360 रिसर्च पेपर्स हैं। सो मैं अपनी तरफ से तो नहीं डाल रही हूँ। मे बी उस वक्त कुछ इस तरीके की बातें रही हों जिससे लगा हो कि नहीं वो पाकिस्तान के साथ भी जाना चाहते हैं। So there can be like fifty fifty हो सकता है, हो सकता है हुआ हो नहीं हुआ हो, because we have to trust the books no. So Anand Chand यहाँ पर आपके स्वतंत्रता पार्टी भी उन्होंने इसी के लिए स्पेशली बनाई हुई थी। लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यहाँ पर एक स्मार्ट मूव चल लिया। उन्होंने क्या किया, विधानसभा में सीट दे दी राजा आनंद चंद को। उसके अलावा चीफ कमिश्नर भी बना दिया उन्हें बिलासपुर का। तो बिलासपुर वहाँ पे ऐड हो गया as the fifth district of Himachal Pradesh. And हमारी जो असेंबली सीट्स थी वो थर्टी सिक्स से सीधे फोर्टी वन तक चली गई। अभी क्या हुआ कि ये सब जब हुआ तो रीऑर्गेनाइज किया जा रहा था ऑल इंडिया लेवल पे सभी स्टेट्स को। तो जैसे हमने कल पढ़ा था पिछले लास्ट वाली वीडियो में क्या पढ़ा था कि 1948 बहुत सारे कमीशन बिठाए जा रहे थे बेसिकली रीऑर्गेनाइज करने के लिए स्टेट्स को कि कैसे इनकी बाउंड्रीज होंगी, किस बेस पे किया जाएगा। तो आपकी 1948 में एस के धार कमेटी आई, वो बोलती है कि एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस, यानी कि जिस तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन प्रशासन को चलने में इजी होगा उस तरीके से हम बना देंगे, तो इसे तो मना कर दिया गया। फिर जेवीपी कमेटी आई, उन्होंने एक चीज़ तो पक्का कही कि लैंग्वेज के बेसिस पे तो नहीं करना चाहिए। लेकिन इसी के थोड़े टाइम के बाद क्या हुआ, आपकी तेलुगु स्पीकिंग जो बेल्ट थी नीचे आपके आंध्रा के पास, वो खड़े होकर वहाँ पर रिवोल्ट कर देते हैं या एक वहाँ पे उनका जो हीरो है वो शहीद हो जाते हैं क्योंकि उन्होंने फास्ट टू डेथ रखा होता है कि हमें तेलुगु स्पीकिंग लोगों को अलग करो। अभी एक फर्स्ट जब लिंग्विस्टिक स्टेट बन गया तो और भी बनने लग पड़े, है ना। तो लास्ट में जो आपकी आई थी दैट वाज रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन, ये बना था आपका 53 में एंड इससे जो लीड कर रहे थे his name was justice Fazal Ali. उसके अलावा दो और लोग थे इसमें, K M Panikkar and H N Kunzru. अब यहाँ पर जो वोट जाना था वो कुछ इस तरीके से गया। जो फैज़ल अली थे उन्होंने कहा कि हिमाचल को अलग बनाते हैं, लेकिन जो और दो लोग थे वो मना कर गए, वो उन्होंने अगेंस्ट दे दिया। अब इसके बहुत सारे रीजंस थे। रीजंस क्या थे कि बहुत सारी चीज़ें लग रही थी उन्हें कि अभी हमारे पास सोर्सेज नहीं हैं, हिमाचल हिली स्टेट है, कैसे मैनेज करेगा, या ट्रांसपोर्ट भी नहीं है, फैसिलिटीज़ की कमी है, सो इस तरीके से। लेकिन डॉक्टर वाई एस परमार जो है वो कन्विंस करते हैं नेहरू जी को, जो हमारे उस वक्त प्रधानमंत्री थे, कि नहीं भाई ऐसा नहीं होना चाहिए, मतलब हमें एक सेपरेट एंटिटी रहना है, हमारा कल्चर है या हमारी एक आइडेंटिटी है जो डिफरेंट रहनी चाहिए।
तो थर्टी फर्स्ट नवंबर को, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को कह ही रहे थे हमारे डॉक्टर वाई एस परमार की no sacrifice is too big to save the like real identity of Himachal Pradesh. और फर्स्ट नवंबर को उन्होंने हमें यूटी बना दिया। सो एडमिनिस्ट्रेटर फिर फिर से लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास चला गया, ठीक है। तो बेसिस मैंने आपको बताया क्यों मना कर रहे थे वो लोग, दो जिन लोगों के अगेंस्ट गए थे कि hill economy, lack of resources, public transport नहीं है and lack of public support. So ये सब चीज़ें हमने कही कि इसी की वजह से पंजाब के साथ मर्ज होना चाहिए। अभी क्या किया उन्होंने कि हमें यूटी बना दिया। अब यूटी जो बनाया उसमें किसके बेसिस पे बनाया वो मैंने आपको बता दिया, फैज़ल अली की कमेटी पे, जो बोल रहे थे कि sixteen plus three, sixteen states और तीन यूटीज़ बनने चाहिए। लेकिन हमने जो बात मानी थी दैट वाज, जो सेंटर ने बात मानी थी दैट वाज फोर्टीन प्लस सिक्स, यानी कि चौदह स्टेट और छः यूटीज़। हम उस छः यूटीज़ में से एक थे। अब यहाँ पे हमें थोड़ी पावर चाहिए थी तो उसके लिए उन्होंने नाम के लिए बना दी थी आपकी टेरिटोरियल काउंसिल एक्ट ऑफ 1956। इसमें उन्होंने एक टेरिटोरियल काउंसिल बिठाई जिसमें 43 मेंबर्स थे। उसमें जो थे आपके दो नॉमिनेटेड थे, बाकी के सारे इलेक्टेड थे। बेसिकली अच्छे से जैसे आपका अडल्ट फ्रेंचाइजी, यानी कि 18 साल से ऊपर जो जो आपके लोग वोट कर सकते थे उन्होंने किया वहाँ पर एंड और को इलेक्ट किया। अब इसमें जो आपके लेफ्टिनेंट गवर्नर थे वो थे राजा बजरंग बहादुर एंड जो हमारे चेयरमैन थे टेरिटोरियल काउंसिल के, his name was Thakur Karam Singh. लेकिन जो बात थी कि इनके पास एक्चुअल में पावर अभी भी नहीं थी, क्योंकि यूटी था, अभी जो मेन पावर थी वो तो सेंटर के पास ही थी, ठीक है। लेकिन अब जो चेंजेस चेंज ऑफ इवेंट्स था वो था कि सेवन्थ अमेंडमेंट आ जाती है एंड उसमें कहा गया कि UTs are allowed to have a legislature या फिर मिनिस्ट्री जो भी उन्हें लाइक Parliament जो है प्रोवाइड करना चाहता है। तो कुछ जो लीडर्स थे उन्होंने खड़े होके हंगर स्ट्राइक की, बहुत सारे जाके कहा कि हमें यूटी, मतलब खिलाफ थे लोग बेसिकली इसके कि हमें यूटी नहीं बनना है, हमें स्टेटहुड ही चाहिए। लेकिन सेंटर को नहीं लग रहा था that we are capable, right. तो खड़े लोगों के उन्होंने होके बोला कि हमें लेजिस्लेचर चाहिए अब, और अब स्टेटहुड तो दे नहीं रहे हो तो फिर अभी लेजिस्लेचर दे दो। तो फाइनली आपकी अशोक सेन कमेटी ने लेजिस्लेचर ग्रांट कर दिया 63 में, ठीक है। फिर क्या हुआ, हमने जो हमारे पास पहले टेरिटोरियल काउंसिल था उसी को री इलेक्ट किया इन्होंने थोड़ा सा और उसी को लेजिस्लेटिव असेंबली बना दिया। अब जो डिफरेंस इसमें ये था कि देखिए हम जो टेरिटोरियल काउंसिल था ना उसके पास पावर्स बहुत कम थी, वो एक म्यूट स्पेक्टेटर की तरह था, कुछ लिमिटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और फंक्शंस थे। लेकिन जब हम लेजिस्लेटिव असेंबली बने तो वो तो प्रॉपर डेमोक्रेसी की तरह काम करने लग पड़ा, राइट।
फिर आगे जो एक और चीज़ देखी गई दैट वाज विशाल हिमाचल, यानी कि हम बात कर रहे थे स्पेशली आपके जनरल मोहन सिंह जो हैं, उन्होंने कहा कि महापूर्वी पंजाब हमें बनाना है, यानी कि हिमाचल को मर्ज करना है पंजाब के साथ और फिर बनेगा महापूर्वी पंजाब। लेकिन अकाली दल वहाँ से मना कर देता है, पंजाब में जो थे वो एजिटेशन कर देते कि यार हमारा कल्चर अलग है, हमारा लैंग्वेज अलग है, तो हम तो नहीं जाएंगे, मतलब लाइक मर्ज तो नहीं हो पाएगा। तो उन्होंने वहाँ पे पंजाबी सूबा बना दिया। अब एक और कमेटी का नाम याद रखने का जो है that is Hukum Singh committee, क्योंकि ये वो कमेटी थी जिसने रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ पंजाब के बारे में बात की थी। अब रीऑर्गेनाइज किया गया पंजाब को, इसी में आपका हरियाणा निकल के आया, पंजाब जो लिंग्विस्टिक बेसिस पे पंजाब को अलग किया गया और कुछ ऐसे एरियाज थे जिन्हें हिमाचल में मर्ज किया गया। उसके अलावा चंडीगढ़ को पंजाब एंड हरियाणा की कैपिटल भी बनाया गया। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है हुकुम सिंह कमेटी एंड कौन सा रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ पंजाब 1966। सो हमने कर दिया इन तीन स्टेट्स को रीऑर्गेनाइज और फिर वहाँ पे बर्थ हुआ हरियाणा का आपके। तो अभी यहाँ पे क्या देखने वाली चीज़ है कि हिमाचल का क्या चल रहा है। तो हिमाचल का ऐसा चल रहा है कि जेसी शाह एक पंजाब बाउंड्री कमीशन वहाँ पे बैठता है और वो कहता है कि कांगड़ा, शिमला, लाहौल स्पीति और ऊना को हिमाचल को दे देना चाहिए, क्योंकि हिली एरिया था और भी बहुत सारे रीजंस थे, तो कि ये हिमाचल को दे दो। लेकिन तो देख आप, आप देख सकते हो उस वक्त कि लाहौल स्पीति भी पंजाब के पास था, जबकि वो कौन सी वाली साइड पे, लेकिन वो पंजाब के पास था, पंजाब हिल्स में ही आता था। तो हमने, उन्होंने कहा, उन्होंने कुछ जगह को एक्सक्लूड भी किया, जैसे कि मोरनी हिल्स है आपका, आनंदपुर साहिब है, नूरपुर बेदी है। इसके कुछ कुछ रीजंस थे, जैसे कि आनंदपुर साहिब आपका रिलीजियस सिग्निफिकेंस बहुत ज़्यादा रखता है सिख्स के लिए। उसके अलावा नूरपुर बेदी है, उनके पास इकलौता सोर्स था उस वक्त हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का। सो इस तरीके से उन्होंने कुछ कुछ चीज़ों को रिफ्यूज़ कर दिया कमीशन ने। तो फाइनली इस रीऑर्गेनाइजेशन के बाद हमारे पास आ जाते हैं सिक्स डिस्ट्रिक्ट, जो कि थे महासू, मंडी, चंबा, सिरमौर, बिलासपुर एंड किन्नौर। अभी टाइम के बाद तो थोड़ा इसमें ऐड किया गया, जैसे लाहौल स्पीति आया है ना, तो एक अच्छा स्टेट बनने दिखने लग पड़ा कि एक बड़ा एरिया जो है वो दिखने लग पड़ा। एंड Union Territory हम थे उस वक्त, लेकिन कहीं ना कहीं डॉक्टर वाई एस परमार ने देखा कि नहीं नहीं we are in a very good position and हम स्टेटहुड डिमांड कर सकते हैं। So they went forward, legislative assembly ने कहा कि हमें स्टेटहुड चाहिए। पॉलिटिकल क्राइसिस भी थोड़ा कंट्री में चल रहा था, इसी की वजह से वो पूरा का पूरा जो प्रोसेस है वो फास्ट हो गया। एंड फाइनली 1970 में हमने Himachal Pradesh एक्ट भी पार्ट वहाँ पर पास कर दिया। सो, बहुत बड़ी प्राउड एक प्राइड की बात थी Himachal Pradesh के लिए। केरला, नागालैंड, पंजाब, हरियाणा, इन सबसे ज़्यादा थे हम एरिया में। And like it was a very proud moment for us.
And finally twenty fifth of January 1971 को हमें स्टेटहुड मिल जाता है। जो हमारे फर्स्ट गवर्नर थे वो <clears throat> थे आपके S Chakravarti and doctor Y S Parmar ही आपके फर्स्ट चीफ मिनिस्टर रहे हैं। सो, उसके बाद रीऑर्गेनाइजेशन भी हम थोड़ा बहुत करते रहे, क्योंकि जैसे हमने देखा छः ही डिस्ट्रिक्ट हैं अभी और कहाँ से आए, तो वो थोड़े टाइम के बाद आते रहे, लेकिन अंदर ही अंदर वो रीऑर्गेनाइज होता रहा। कांगड़ा बहुत बड़ा था, उसमें से हमने ऊना निकाला, हमीरपुर निकाला, उसके अलावा mahasu district बहुत बड़ा था तो उसमें ही रीअरेंज किया गया, सोलन एंड शिमला बने। कभी जो अर्की तहसील थी वो आपके सोलन में आई, बाद में कंडा घाट नालागढ़ पहले शिमला आ गए, फिर बाद में वो फिर से सोलन में आए, नालागढ़ वाला एरिया आपका सोलन में आता है, राइट। सो इस तरीके से रीऑर्गेनाइज किया, लेकिन the end result was the beautiful state of Himachal Pradesh which is right now today. So ये पूरा का पूरा जो स्ट्रगल है वो रहा, लेकिन it was worth it because हमारी आइडेंटिटी बच गई, एवरीथिंग वी लाइक जो सपना था एक डॉक्टर वाई एस परमार का वो हमने वहाँ पर uh, देखा, उसे पूरा होते हुए देखा। So that is it. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसके बाद में आपको इसको एक स्टोरी की जैसे देखना है कि इस तरीके से हम स्टेप बाय स्टेप कैसे चले हैं स्टेटहुड की तरफ। एंड उसके अलावा do give me a thumbs up and please share, like and subscribe, and all the very best guys.